नमस्कार दोस्तों, हमारी यूट्यूब चैनल इंडस्ट्रिल सॉलुशन्स में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आज वीडियो के अंदर हम फ्रेंड्स बात करने वाले हैं डेजाइनिंग हाइड्रोलिक पाउर पेक सर्किट इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को चुकाऊंगा कि किस तरह से हम एक सिंपल से हाईड्रोलिक सिस्टम को डिजाइन करते हैं ये वीडियो एक बहुत जाद इंपॉर्टेंट वीडियो है क्या-क्या parts होते हैं power pack के और साथी hydraulic cylinder इनके ओपर हम लोग पहले देख चुके हैं तो अब क्या होगा friends इन सभी को हम use करेंगे और एक hydraulic system को design करेंगे ताकि हम पता कर सकें कि practically hydraulic system किस तरह से काम करता है ये सभी हम उसमें use करने वाले हैं और separately इनकी सारी videos ये जो 6 system है इन सभी की videos मैंने description में भी add कि हुई है आप वहाँ से जोने check कर सकते हैं तो चलिए friends अब हम design करते हैं अपना एक power pack का circuit मतलब जिसमें हम एक cylinder को operate करेंगे और उसमें हम क्या use करने वाले हैं ये सभी walls का use करने वाले हैं तो सबसे पहले हमने क्या देखा है हमारे पास अपना एक power pack है तो हमने सबसे पहले क्या draw किया pump ये pump का symbol है design करने से पहले मैं बताना चाहूँगा symbols का बहुत विश्यश ध्यान रखना है आपको कोई भी hydraulic अगर आपको circuit पढ़ना है अफिर draw करना है pump को हमने क्या किया coupled किया ये coupling का symbol है किस से? motor से ये आपका motor का symbol हो गया अब क्या हो रहा है फ्रेंट्स? pump, pump क्या करेगा आपका oil को खींचेगा नीचे से tank में से तो ये line हो गई और है मैंने line में क्या डाल दिया? filter तो filter का symbol हम बना आएते हैं ये आपका filter का symbol है उपर तेल जाएगा अब क्या होगा फ्रेंट्स? यहां से हमारा तेल गया आगे जो pump नीचे से तेल को लेके आगे सिस्टम में सर्कुलेट कर रहा है ये हमने सीधे pressure relieving valve में दे दिया अब ही मैं सम्झाओं कैसे work करेंगे एक चीज को सम्झाओंगे पहले हम देखें कैसे drain कर रहे है ये आपका pressure relieving valve है ये symbol होता है pressure relieving valve का और यहां से ये line dotted line से touch हो जाती है उसके बाद क्या होगा friends हम use करेंगे इसके लिए एक pressure gauge भी use कर सकते हैं ताकि हम अपने system का pressure पता लगा सकें ये आपका pressure गये जो गया कि कितना pressure है वो आपका easily पता कर सकें फिर क्या होगा friend जो आपकी ये line है pressure relieving valve से आगे चलेगी और चाहें तो आप इसमें एक flow control valve भी लगा सकते हैं ये मैंने इसमें लगा दिया flow control valve ताकि हम इसका flow भी control कर सकें मैं इसके comments भी सेज़ेता हूं साथ में ये आपका flow control valve ये आपका pressure relieving valve और ये आपका motor ये pump है ये coupling है ये pressure गये जाए flow control valve से सीधे जाएगा हमारा जो DC valve होता है direction control valve तो direction control valve भी हम बना रहेते हैं ये आपका direction control valve दो condition का four port का direction control valve हम यूज़ कर रहे हैं कितनी condition है दो और port कितने है चार अब क्या होगा friend जो आपकी line है ये इससे connect हो जाएगी ये return line हो जाएगी आपकी तो उससे पहले मैं अपना एक cylinder भी design कर ले जाए हूं ये आपका hydraulic cylinder है जिसको आपको operate कराना है तो क्या होगा ये जो port है friend दो cylinder के एक port होगा एक port होगा तो ये line ऐसे connect हो जाएगी मानके चलिए जैसे यहां से tail entry करेगा इस port के through तो यहां से drain होगा तो ये आपकी drain line हो जाएगी ये drain line सीदे कहाँ जाएगी tank में और नीचे क्या आजाएगा friend एक और ये in line filter है और ये return line filter हो जाएगा तो इसका सिंबल कैसे होगा ये नीचे की तरह होई लाएगा ये पूरा system होँआ रहा draw हो चुका है friend अब मैं एक बार आपको explain कर देता हूं कैसे काम करेगा और इसको भी हम बतायते हैं ये क्या है आपका DC वाल इसकी मैं कोईल भी गनायता हूं ये कोईल हो गई कोईल नंबर ए और कोईल नंबर बी तो क्या हो रहा है friend जैसी हम motor start होगी जैसी motor start होगी वह coupling के थुरू pump को rotate करेगी और pump यहां से oil को सक करेगा ये oil आपका जाएगा अब ये क्या आपका pressure relief valve है इसमें थोड़ा रह गया है pressure relief valve को भी आप tank से connect करते हैं वाल के चलिए हमने इस पर 80 kg पर cm2 या फिर 80 बार का pressure set किया हुआ है अगर जैसी यहां से वाल लो pump दे रहा है 100 बार तो क्या होगा 20 kg नीचे इसे drain हो जाए लाइन में वाकी जो 80 हमने set कि है वो आगे चले जाएगा और वो चेक करने के हमारे पास pressure किये जाए ये दिखा देगा आपका 80 आ रहा है flow control valve से आप उसकी flow को जाएगा और यह ऐसे निकलके tank के अंगर आपका तेल वापिस हो जाएगा तो इस तरह से फिर यह काम करता है बिलकुल basic सा simple design हमने किया हुआ है इसमें ज्यादा चीज का अगर वीडियो अच्छी लोगी तो फिर्ट्स लाइक कीजे जाए शाल वीडियो को शेयर कीजे और प्लीज डोंट फॉर्वेट तो सब्सक्राइब मैं चैनल थैंक यू